आज हमने बिना जारा और बिना बुदी के एकदम आसान तरीके से मोती चुर के लड्डू बनाए है और ये एकदम टेस्टी और मुँ में गुल जाए ऐसा बनता है तो रेसिपी की सुरुवात करने से पहले वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, सेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो रेसिपी की सुरुवात करते है और बनाते है मोती चूर के लड़ू 250 मेल कप का माप से एक कप चना डाल ली है ये 200 ग्राम चना डाल है इसे मैंने 2-3 बार पानी से दो लिया था और 3 गंटे के लिए पानी में बिगो के रखा है अभी हम इसे दो बार पानी से दो लेते है और पानी निकाल लेते है चना डाल को दो के एक स्ट्रेनर में निकाल दिया है ताकि इसका पानी जो है वो सारा निकल जाए मिक्सर का छोटा जार लिया है इसमे थोड़ी थोड़ी डाल डाल के क्रस कर लेते है इसे हमें एकदम फोर्सली क्रॉस करना है पल्स बटन दबा के इसे रुक-रुक के चलाएंगे थोड़ा क्रॉस करने के बाद इस तरह से इसे चला लेना है इस तरह से इसे घ्राइंड करेंगे तो यह रॉफली घ्राइंड होगी और इसमें कोई भी चना दाल साबुत रह गई हो, इसे हमें निकाल लेना है दाल में 2-3 टेबल स्पून पाने डाल के इसे ग्राइंड कर दिया है इस तरह से इसे एकदम रॉफली ही ग्राइंड करना है इसे फ्राइ करने के लिए गी या तेल किसी का भी इस्तमाल करना है मैंने यहाँ पे गी को गरम करने के लिए रख दिया है गी में इसे फ्राइ करेंगे तो इसका टेस्ट अच्छा आएगा और यह ज़्यादा दिन तक टिकेंगे इस तरह से थोड़ा थोड़ा हाथ में लेना है और गरम गी में इसे छोड़ देना है गी में डालते टाइम फ्लेम को थोड़ी दीमी कर देना है मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राइ करना है एक मिनिट के बाद इसे पलट लेना है तीन से चार मिनिटी से मीडियम फ्लेम पे फ्राई किया है इसे हमें क्रिस्पी नहीं करना है ये सॉफ्ट ही रहना चाहिए ये हो गया है तो इसे निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है इस तरह से हमें इसे फ्राई करना है इसे मैंने फ्राई कर दिया है अभी ये रूम टेंपरिचर पे आ जाए तब तक इसे ठंडा कर लेते हैं ये ठंडा हो गया है तो इसे हम मिक्सजार में तोड़ के डाल देंगे इस तरह से दो बेचिस में इसे पीसेंगे आदव अभी दालके में इसे क्रस कर लेती हूँ और इसे हमें सुजी के जैसा क्रस करना है एकदम बारिक नहीं करना है पल्स बेटन दबा के थोड़ा सा ही इसे ग्राइंड करेंगे ग्राइंड कर लेते हैं पल्स बटन दबा के इसे एकदम रुक-रुक के ग्राइंड किया है, आप देख सकते हैं, यह थोड़ा मोटा है, बाउल में निकाल लेते हैं, और इस तरह का इसे रॉफली ग्राइंड करना है, अभी हम चासनी बना लेते हैं, एक कप चीनी ली है, यह 200 ग्राम चीनी है, इसे क कड़ाई में डाल देंगे, आधा कप पानी, तेज आज पे लगातार चला कि चीनी को मेल्ट कर लेते हैं, चीनी मेल्ट हो गई है, गैस की फ्लेम मीडियम कर लेंगे, और मीडियम फ्लेम पे इसे एक तार की चासनी होने तक पकाएंगे, मीडियम फ्लेम पे 5 मिनिट चासनी को मैंने बॉयल किया है अब हम गैस की फ्लेम धीमी कर लेंगे और इसे चेक कर लेते हैं इसे थोड़ा थंडा करेंगे इसके बाद इसे चेक करना है तब तक हम गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं चासनी थोड़ी थंडी हो गई है तो इसे हम चेक कर लेते हैं अब देख सकते है एक तार बन रहा है गैस की फ्लेम मैंने चालू कर दी है धीमे आच रखना है आदे टीस्पून इलाईची पाउडर डालेंगे एक चौथाई टीस्पून फूड कलर औरेंज कलर मैंने डाला है मिक्स कर लेते हैं मैंने यहाँ पे लिक्विड औरेंज फूड कलर लिया है अब पाउडर कलर जो आता है वो भी ले सकते हैं तीन से चार ड्रॉप लिम्बू के रसका डाल देंगे इसे चास्ति जो है वो क्रिस्टलाइज नहीं होगी और लड़ू सॉफ्ट बनेगा चना डाल का मिसरन जो रेडी किया है यह डाल देंगे गैस की फ्लेम बन कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया है गैस की फ्लेम चालू कर देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे एक मिनिट कूक किया है गैस ओफ कर देंगे और इसे गेस पी से नीचे उतार लेते हैं, अब देख सकते हैं, यहाथ सा इंगा है, इसे हम थोड़ा थंड़ा होने देंगे लड्डू के मिखरन को बॉल में निकाल दिया है, इसे थोड़ा सा हाथ से छूँ सके, इतना थंड़ा कर लेते हैं तड़का पैन में एक टेबल स्पून गी डालेंगे, दस काजु का एक का दो पीस किया है, यह डाल के इसे थोड़ा सा फ्राइए कर लेते हैं, आपको अगर किस्मिस डालनी है तो वो इस ताइम पर फ्राइए करके आप डाल सकते हैं, यहां पर में किस्मिस नहीं दाल रही काजू को थोड़ा सा light brown करेंगे इसका बहुत ज्यादा color chain नहीं करना है gas off कर देंगे और इसे लाडू के मिस्रण में डाल देते हैं लडू में डाल देंगे काजू और गी दोनों अच्छे से mix कर लेते हैं थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो इसका हम लडू बना लेते हैं इस तरह से सभी लडू रेडी कर लेते हैं मोती चुर लडू रेडी है यह बहुत ही tasty बना है आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करें रेसिपी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताइए तो मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ